इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे टाटा वुमेन प्रीमियर लीग के दोस्तों आज के होने वाले मैच के बारे में। दोस्तों आज का जो मैच है वो दोस्तों दिल्ली वुमेन और दोस्तों यूपी वुमेन के बीच खेला जाएगा। यह मैच दोस्तों शाम को सात बज के तीस मिनट से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस मैच से रिलेटेड स्मॉल लीग का फाइनल टीम प्रोवाइड कर रहा हूँ। साथ ही साथ दोस्तों आप किस तरह से इस मैच में ग्रैंड लीग में बहुत ही बेस्ट वे में प्लेयर को रोटेट करके दोस्तों सिंपल कॉम्बिनेशन बना सकते हो विदाउट दोस्तों एनी कंफ्यूजन आपको इस वीडियो में मैंने शेयर किया है। तो दोस्तों यदि आप इस मैच में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में तो एक बार वीडियो को जरूर वॉच कीजिएगा और आप यदि खुद से टीम बनाते हो और कहीं कोई प्रॉब्लम आता है तो नीचे मेरे साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मैं पूरा कोशिश करूंगा दोस्तों उसको सॉल्व करने का। और दोस्तों जो मैं अभी आपको स्मॉल लीग का टीम प्रोवाइड कर रहा हूँ इस मैच से रिलेटेड, टॉस के बाद दोस्तों यदि उस कॉम्बिनेशन में बाई चांस कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो फाइनल कॉम्बिनेशन दोस्तों मैं आपको फिर से अपडेट करके टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त हो सके तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। अब बात करते हैं दोस्तों हम लोग दिल्ली वुमेन और दोस्तों यूपी वुमेन के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन जानने से पहले सबसे पहले दोस्तों इस मैच से रिलेटेड हम लोग पिच के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों ये मैच खेला जाएगा डीवाई पाटिल स्टेडियम में। यहाँ का दोस्तों पिच का बात करें तो दोस्तों देखो ये जो पिच है ना स्पिनर को ज़्यादा हेल्प करती है। मैं सिंपल वे में बोलूँ तो देखो यहाँ पे फास्ट बॉलर को विकेट मिलता है, लेकिन कब विकेट मिलता है तो दोस्तों mainly over number one, over number two, नहीं तो दोस्तों ओवर नंबर नाइनटी और दोस्तों ट्वेंटी, that means starting के ओवर में और दोस्तों डेथ ओवर में। लेकिन जो मिड फेज होता है ना वहाँ पे यार स्पिनर को बहुत विकेट मिलता है। और ऐसे भी दोस्तों आज के मैच में आप देखोगे तो ऐसी टीम है जिनके पास दोस्तों स्पिनर तो कमाल के है। आपको इस मैच में टोटल पांच ऐसे विकेट टेकर स्पिनर मिलेंगे जिन्हें आप इग्नोर नहीं कर सकते हो। पांच में दोस्तों तीन स्पिनर तो आपके टीम में एनी how होने चाहिए, जो दोस्तों मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा कौन से स्पिनर आज के मैच में आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा। बात करें दोस्तों एवरेज स्कोर के बारे में तो दोस्तों देखो अभी तक जितने भी मैच हुए इस ग्राउंड पे सभी में देखो तो 150 स्कोर गए हैं। तो एवरेज स्कोर दोस्तों इस मैच का आपका 150 और दोस्तों 170 के बीच में रहेगा। और ये चीज़ दोस्तों मेनली मुझसे पूछो तो टॉस पे डिपेंड करता है। यदि दोस्तों दिल्ली की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो दोस्तों एवरेज स्कोर 170 प्लस भी हो सकता है, क्योंकि दिल्ली टीम के पास बहुत अच्छा दोस्तों बैटिंग लाइनअप है। लेकिन वहीं दोस्तों यूपी के पास उतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग बैटिंग लाइनअप नहीं है। यूपी टीम के पास दोस्तों बॉलिंग लाइनअप काफी अच्छा है। चलिए अब दोस्तों हम लोग फोकस करते हैं इस मैच से रिलेटेड कॉम्बिनेशन और दोस्तों प्लेयर स्टैट्स पे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो दोस्तों हम लोग विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएगा तो दोस्तों सिंपल सा आंख बंद करो और दोस्तों आप ए हेली को टीम में रख लो। इनसे बेटर दोस्तों अदर आपको ऑप्शन मिलेगा नहीं। विकेट कीपिंग करेगी, ओपन बैटिंग करेगी और ऑस्ट्रेलिया की दोस्तों सबसे बेस्ट विकेट कीपर में से एक है।
तो अदर के बारे में दोस्तों सोचना ही नहीं है। अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन से, तो बैटिंग सेक्शन में दोस्तों एम लैंगिंग ओपन बैटिंग कर रही है, ऑस्ट्रेलिया टीम की दोस्तों कैप्टन है और फर्स्ट मैच में 50 प्लस स्कोर की और क्या लाजवाब इनिंग खेली थी, ड्रॉप नहीं कर सकते हैं। दोस्तों आप नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको जी एडिस का ऑप्शन मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है दोस्तों। लास्ट मैच में जैसा इन्होंने बैटिंग किया यार, इसको देख के आप ड्रॉप कभी भी नहीं कर सकते हो। और मैं रिकमेंड करूंगा टीम में रख लो, क्योंकि एक चीज ये है कि रिसेंट फॉर्म अच्छा है, साथ ही साथ सेकेंड क्या है कि दोस्तों इन्हें टीम में रखना चाहिए, वो है दोस्तों यूपी टीम का दोस्तों लाइनअप। यदि आप यूपी टीम का लाइनअप देखोगे तो आपको इनके टीम में दो से तीन ही ऐसे प्लेयर मिलेंगे जो आपको लगेगा कि चलो आपको ये स्कोर करके दे सकती है, तो दैट्स वाई एक जी आईडीज और भी इंपॉर्टेंट बन जाती है। फिर दोस्तों आप नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको जमीमा रॉड्रिक्स और दोस्तों आपको एक एसपी का ऑप्शन मिलेगा। फर्स्ट मैच में दोस्तों रॉड्रिक्स बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाई थी क्योंकि यार बॉल ज़्यादा मिला नहीं था खेलने के लिए, नीचे बैटिंग करने तो नहीं आई थी, देखो तो बैटिंग तो फर्स्ट ही राउंड करने आई थी, लेकिन प्रॉब्लम क्या हुआ था कि दोस्तों शेफाली वर्मा और एम लैंगिंग टोटल सत्रह ओवर तक बैटिंग करते रह गई थी, जिसकी वजह से क्या हुआ कि नीचे जितने भी आ रहे थे दिल्ली के बैट्समैन उन्हें बॉल ज़्यादा मिल नहीं पाया कि वो ज़्यादा स्कोर कर पाए। लेकिन जेमिमा रॉड्रिग्स बहुत अच्छी दोस्तों फॉर्म में चल रही है, मैं तो दोस्तों इन्हें टीम में रख भी रहा हूँ। और यहाँ पे दोस्तों देखो आप एक एसपी के साथ भी जा सकते हो। कैसपी को मैं क्यों नहीं रख पा रहा हूँ, क्योंकि बैटिंग यार नीचे करने आ रही है और प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि इन्हें लास्ट मैच में तो चलो आपको बॉलिंग से दो विकेट प्रोवाइड कर दी, ऑफ स्पिन बॉलिंग कर रही थी, क्योंकि सामने स्मृति मंधाना थी जो दोस्तों ऑफ स्पिन पे हमेशा आउट हो जाती है, तो इसलिए इन्हें विकेट मिल गया था। लेकिन आज के मैच में देखो तो आपको लेफ्टी बहुत ही कम मिलेगा सामने वाले टीम में, तो यही एक प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मैं एक एसपी को ड्रॉप कर रहा हूँ। यदि आप यहाँ पे सेफ जाना चाहते हो और सिलेक्शन परसेंटेज के हिसाब से जाना चाहते हो तो फिर आप रॉड्रिक्स को ड्रॉप करके आप एक एसपी के साथ जा सकते हो। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको किरण नापगिर का ऑप्शन मिलेगा, अच्छी दोस्तों प्लेयर है, फर्स्ट मैच में 53 रन स्कोर किए। आप किरण नापगिर को दोस्तों ट्राई करना चाहते हो और ऐसा आपको कोई कॉम्बिनेशन बना रहे हो जिसमें आप दोस्तों बैट्समैन को टीम में ज़्यादा रख रहे हो एज कंपेयर टू बॉलर, तो आप दोस्तों इन्हें ट्राई कर सकते हो। और ग्रैंड लीग में दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा एक से दो कॉम्बिनेशन में शेरावत पे आप जरूर रिस्क लेना। देखो जनता इनको ट्राई नहीं कर रही है क्योंकि थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा रिस्क ही है, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना सभी मैच में ना ओपन बैटिंग करने आएगी। और दोस्तों जो इसी साल अंडर 19 वर्ल्ड कप हुआ था उसमें दोस्तों इंडिया को विन करवाने में इनका बहुत बड़ा हाथ था। इन्होंने दोस्तों उस पूरे सीरीज में टोटल सात मैच खेली थी जिसमें आपको बैटिंग से 212 रन स्कोर की थी। साथ ही साथ दोस्तों इनका जो 2022 का डोमेस्टिक का भी रिकॉर्ड रहा है अलग लेवल का रहा है यार, तेरह मैच खेली है दोस्तों टी ट्वेंटी में जिसमें आपको बैटिंग से थ्री एटी रन स्कोर किए। तो ये प्लेयर पे दोस्तों आप फोकस जरूर रखिएगा। स्मॉल लीग में मैं नहीं बोल रहा हूँ ट्राई करने के लिए, लेकिन ग्रैंड लीग में एक से दो कॉम्बिनेशन में आप रिस्क ले सकते हो। बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन से, तो ऑलराउंडर सेक्शन में आएगा दोस्तों एम कैप और दीप्ति शर्मा। ये तो दोस्तों आज की मैच की बेस्ट कैप्टन बीसी ऑप्शन है, तो ड्रॉप तो दोस्तों आपको एक सिंगल कॉम्बिनेशन से करना नहीं है।
एम कैप दोस्तों आपको सेकेंड राउंड बैटिंग करने आएगी, चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेगी और दोस्तों साउथ अफ्रीका की सबसे बेस्ट ऑलराउंडर प्लेयर है और राइट नाउ दोस्तों इंटरनेशनल क्रिकेट में दुनिया की दोस्तों थर्ड सबसे बेस्ट ऑलराउंडर प्लेयर है। ड्रॉप दोस्तों आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, फर्स्ट मैच में बहुत अच्छा बैटिंग की है और आपको चार ओवर बॉलिंग भी की है। साथ ही साथ इनका, आप इनका रिसेंट परफॉर्मेंस भी देखोगे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में कमाल कर रहा है। साउथ अफ्रीका दोस्तों यदि फाइनल तक गई है तो यार इनका सबसे बड़ा हाथ था। सेकेंड ऑप्शन दोस्तों दीप्ति शर्मा, इंडिया की दोस्तों आपको भी मालूम है सबसे बेस्ट ऑलराउंडर है और राइट नाउ दोस्तों दुनिया की सेकेंड सबसे बेस्ट ऑलराउंडर में से एक है। आपको बैटिंग भी करेगी और साथ ही साथ चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेगी। आप बैटिंग से ज्यादा दोस्तों इनसे बॉलिंग से उम्मीद रखिएगा, ठीक ना। बहुत अच्छी दोस्तों स्पिन बॉलर है और इस पिच पे दोस्तों स्पिनर को विकेट मिलता है तो और भी इंपॉर्टेंट बन जाती है दीप्ति शर्मा। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको टीम मैकग्राथ का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों देखो मैं टीम मैकग्राथ पर रिस्क ले रहा हूँ, मैं दोस्तों इन्हें स्मॉल लीग टीम में रख रहा हूँ क्योंकि एक तो ये दोस्तों फर्स्ट राउंड बैटिंग करने वाली है और साथ ही साथ सेकेंड रीजन क्या है कि दोस्तों आपको दो ओवर तीन ओवर बॉलिंग भी कर लेती है और ऑस्ट्रेलिया की दोस्तों बहुत अच्छी ऑलराउंडर प्लेयर है। मैं ये नहीं बोलूंगा कि सबसे बेस्ट है बिकॉज रिसेंट मैचों में दोस्तों इनका जो परफॉर्मेंस रहा है ना बहुत ज़्यादा खराब रहा है, इसलिए दोस्तों आप क्या कर सकते हो स्मॉल लीग में रख लेना, ग्रैंड लीग में आप ड्रॉप कर सकते हो। डैट मीन्स आप रोटेट कीजिएगा इन्हें आज के मैच में जरूर किसी भी प्लेयर के साथ। जैसे आप नीचे ही आपको देविका वैद्या का ऑप्शन मिलेगा, स्मॉल लीग में आप मैकग्राथ को रख लीजिएगा, ग्रैंड लीग में दोस्तों आप देविका वैद्या को रख लीजिएगा क्योंकि जनता इन्हें नहीं ट्राई कर रही है, लेकिन ये भी दोस्तों एक अच्छी स्पिन बॉलर है और इस पिच पे दोस्तों ध्यान रखिएगा स्पिनर को थोड़ा ना थोड़ा हेल्प तो है ही। नीचे आइएगा दोस्तों आपको शेफाली वर्मा ड्रॉप करना नहीं है यार, लास्ट मैच में जैसी खेली है वैसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है स्मॉल लीग में। लेकिन यहाँ पे मैंने क्या बोला दोस्तों स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में यदि आप रिस्क ले सकते हो तो आप ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि ध्यान रखना दोस्तों यूपी के पास बहुत अच्छी दोस्तों बॉलिंग लाइनअप है और शेफाली वर्मा कैसी प्लेयर है तो दोस्तों हिट एंड मिस टाइप की प्लेयर है। तो यदि दोस्तों हिट एंड मिस टाइप की प्लेयर है तो यदि चलेगी तो दोस्तों आपको बहुत ही अच्छा स्कोर करेगी, लेकिन आउट भी हो सकती है स्टार्टिंग के ओवर में। तो यदि आप रिस्क ले सकते हो तो ग्रैंड लीग में ये काम करना, स्मॉल लीग में नहीं करना, क्योंकि यार दोस्तों एक चीज तो आपको भी मालूम है ग्रैंड लीग दोस्तों बनाई है रिस्क लेने के लिए। यदि आप रिस्क लोगे और वो चीज क्लिक कर जाता है तो फिर आपका कॉम्बिनेशन वन नंबर बन जाता है। नीचे आएगा दोस्तों देवका बदिया, ध्यान रखिएगा दोस्तों जो मैंने आपको एक रोटेशन बताया था इनका टीम मैकग्राथ के साथ। नीचे से दोस्तों हम लोग कुछ ऐसे भी प्लेयर देख लेते हैं जो दोस्तों इंडिया की डोमेस्टिक प्लेयर है जो अभी तक स्टार्टिंग के दो मैच नहीं खेली है। फर्स्ट नाम है दोस्तों पी चोपड़ा। पी चोपड़ा तक ऐसा परफॉर्मेंस रहा है डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में तो ग्यारह मैच खेली है जिसमें आपको सोलह विकेट प्रोवाइड किए, डैट मीन्स परफॉर्मेंस डोमेस्टिक में काफी अच्छा रहा है। सेकेंड ऑप्शन है दोस्तों ए मनु, यार एक बहुत अच्छी ऑलराउंडर प्लेयर है, दिल्ली की टीम नहीं खिला रही है मुझे इसलिए लग रहा है क्योंकि दिल्ली के पास देखो तो ऑलरेडी बहुत अच्छे बैट्समैन है। यदि कभी आने वाले मैच में खिलाई तो ध्यान रखिएगा एक अच्छी ऑलराउंडर प्लेयर है और रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा रहा है। लास्ट तीन मैच में दोस्तों डोमेस्टिक में आपको बैटिंग से 88 रन स्कोर किए और लास्ट तीन मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से छह विकेट प्रोवाइड किए। चलिए बात करें दोस्तों हम लोग बॉलिंग सेक्शन से, तो बॉलिंग सेक्शन में आइएगा दोस्तों आपको स्टार्टिंग में दो बेहतरीन स्पिन ऑप्शन मिलेगा और स्पिनर को दोस्तों मैं तो ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ, जे जॉनसन हो या दोस्तों सोफिया एलिस्टोन हो। जे जॉनसन का दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही कम है, लेकिन यार मेरे को लग रहा है कि इस मैच में इन्हें विकेट मिलेगा। यदि आप यहाँ पे सेफ जाना चाहते हो और अदर प्लेयर को रोटेट करना चाहते हो तो मैंने एक ऑप्शन आपको प्रोवाइड किया था इधर से आपको के नापगिरी का, आप इन्हें दोस्तों टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक ना। यदि आप दोस्तों सेफ जाना चाहते हो अकॉर्डिंग टू सिलेक्शन परसेंटेज। मैं दोस्तों जे जॉनसन के साथ जा रहा हूं क्योंकि आपको चार ओवर तो हंड्रेड परसेंट है बॉलिंग करेगी और ज़्यादा इंपॉर्टेंट जानते हो क्यों हो जाती है, क्योंकि एक डेथ बॉलर है दोस्तों, स्पिनर होकर दोस्तों डेथ में बॉलिंग करती है। मेनली दोस्तों आपको ओवर नंबर नाइनटीन नहीं तो दोस्तों ओवर नंबर ट्वेंटी, इसलिए मैं इन पे रिस्क ले रहा हूँ। सेकेंड सोफिया एलिस्टोन एक बहुत अच्छी ऑप्शन है जिन्हें आप कैप्टन भी सी कर सकते हो। फर्स्ट मैच में आपको दो विकेट बॉलिंग से भी प्रोवाइड की थी और बैटिंग से भी दोस्तों आपको ट्वेंटी प्लस स्कोर करके गई थी, तो अनदर दोस्तों इंपॉर्टेंट बन जाती है और ग्रैंड लीग में आप कैप्टन बीसी भी रोटेट कर सकते हो। नीचे आएगा दोस्तों आपको शबनम इस्माइल का ऑप्शन मिलेगा। साउथ अफ्रीका की दोस्तों करेंटली मुझसे पूछो तो सबसे बेस्ट फास्ट बॉलर है, लेकिन यूपी की टीम के पास दोस्तों जगह ही नहीं बन पा रही कि इन्हें टीम में ये खेला है, तो इसलिए दोस्तों फर्स्ट मैच में खेली नहीं थी, इसलिए मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। लेकिन यदि सोफिया एलिस्टोन खेलती है तो दोस्तों आप जे जॉनसन के साथ इन्हें आप रोटेट कर सकते हो, ठीक ना। खेल जाए तो टोटली इग्नोर मत कर देना कि सिलेक्शन परसेंटेज कम है तो इग्नोर कर देते हैं। आपको दो ओवर पावर प्ले में बॉलिंग करेगी, दो ओवर दोस्तों डेथ में बॉलिंग करने आती है। नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको दो ऐसी इंडियन प्लेयर का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों जिनका रिसेंट मैचों में ना परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहा है, राधा यादव और दोस्तों शिखा पांडे। राधा यादव का दोस्तों सच बोलूँ तो वर्ल्ड कप भी उतना खास गया नहीं, इसलिए इंडिया की टीम दोस्तों इन्हें देखो तो स्टार्टिंग का दो मैच खिलाई थी, उसके बाद दोस्तों ये टीम से आउट कर रही थी। और फर्स्ट मैच में ही ले लो दोस्तों दिल्ली के लिए तो इन्होंने दोस्तों दो ही ओवर बॉलिंग किया था, चार ओवर बॉलिंग नहीं किया था। बट स्टिल दोस्तों राधा यादव एक अच्छी स्पिन बॉलर है। यदि दोस्तों दिल्ली की टीम मुझसे पूछो फर्स्ट बॉलिंग करती है तो आप ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। आप ग्रैंड लीग में नहीं तो मिनी जीएल में भी अच्छे ऑप्शन रहेगी। यदि आप दोस्तों 300-400 मेंबर वाला यदि आप लीग खेलते हो तो आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि देखो दोस्तों सिंपल सा नियम क्या है दोस्तों, यूपी के पास ना बहुत ज़्यादा राइट हैंडर है और दिल्ली के जितने भी दोस्तों लेफ्ट लेफ्ट आर्म बॉलर है वो इंपॉर्टेंट रहेगी और स्पिनर हो तो यार ऐसे भी और भी अच्छा है। वहीं दोस्तों हम लोग बात करें शिखा पांडे के बारे में तो दोस्तों देखो शिखा पांडे फर्स्ट मैच में तो चलो आपको एक विकेट प्रोवाइड कर दी थी चार ओवर बॉलिंग करके, लेकिन इनका भी दोस्तों जो रिसेंट मैचों में परफॉर्मेंस रहा है ना बहुत ज़्यादा खराब रहा है। और यही दोस्तों सबसे बड़ा रीजन था कि जो इस साल वर्ल्ड कप हुआ था वुमेन वाला, उसमें एक सिंगल मैच भी दोस्तों नहीं खेली थी। बट स्टिल चार ओवर बॉलिंग की आप रखना चाहते हो आप ट्राई कर सकते हो, ठीक ना। दो ओवर पावर प्ले में बॉलिंग करेगी, दो ओवर डेथ में बॉलिंग करेगी। नीचे आएगा दोस्तों पूनम यादव। दोस्तों एक टाइम था जब दोस्तों इंडिया की सबसे बेस्ट स्पिनर हुआ करती थी, लेकिन रिसेंट मैचों में परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा खराब था, जिसे दोस्तों लास्ट एक साल से देखो तो पूनम यादव बहुत ही कम मैच दोस्तों इंटरनेशनल क्रिकेट में खेली थी। रिकॉर्ड कैसा रहा है तो रिकॉर्ड दोस्तों लाजवाब है 72 मैच के लिए इंडिया के लिए, जिसमें दोस्तों आपको बॉलिंग से 98 विकेट दोस्तों ले चुकी है टी ट्वेंटी में। नीचे आएगा दोस्तों आपको एल बेल का ऑप्शन मिलेगा, चांस बहुत ही कम है दोस्तों खेलने का, क्योंकि इनसे बेटर दोस्तों आपको बॉलर मिलेगी सोफिया इस्माइल जो दोस्तों खेल नहीं रही है, तो इनका भी दोस्तों चांस मुझे कम ही लग रहा है कि यूपी की टीम इन्हें खिलाएगी, क्योंकि ऑलरेडी यार यूपी के पास ना बहुत ज़्यादा फॉरेन प्लेयर है जिन्हें वो ड्रॉप नहीं कर सकती है।
उससे बेहतर दोस्तों आप नीचे से राजश्री गायकवाड़ पे आप रिस्क ले सकते हो। और देखो मैं लेने वाला भी हूँ इन पे, क्योंकि इनके साथ प्लस पॉइंट क्या है कि आपको चार ओवर तो हंड्रेड परसेंट ये बॉलिंग करके देगी। फर्स्ट मैच में विकेट नहीं मिला लेकिन आपको चार ओवर बॉलिंग की है, तो यदि आप इन्हें ट्राई करना चाहते हो, सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज़्यादा कम जा रहा है। मेरी दोस्तों आज की एक ट्रम्प कार्ड प्लेयर में से एक है, इसलिए मैं इन पे रिस्क ले रहा हूँ। आप सेफ जाना चाहते हो तो इनके जगह दोस्तों ऊपर से शिखा पांडे को भी ट्राई कर सकते हो, नहीं तो दोस्तों नीचे से आप ए सेनवारी को भी ट्राई कर सकते हो। सेनवारी भी आपको दो ओवर पावर प्ले में बॉलिंग करेगी, दो ओवर डेथ में बॉलिंग करनी आती है। फर्स्ट मैच में दोस्तों आपको एक विकेट प्रोवाइड भी किए, चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग करके। नहीं तो दोस्तों आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट नीचे से टी नॉरिस को भी अपने टीम में रोटेट कर सकते हो। देखो नॉरिस दोस्तों यूएसए की प्लेयर है, ठीक ना, ध्यान रखिएगा ये चीज का। लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है, फर्स्ट मैच में पांच विकेट मिल गया था, लेकिन यार सभी मैच में तो पांच विकेट नहीं मिलने वाला है, तो ये नहीं कि सत्तर परसेंट सिलेक्शन है तो हम लोग सभी कॉम्बिनेशन में फिक्स कर ले। यदि दोस्तों दिल्ली की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो आप नॉरिस को रख लेना, यदि दोस्तों यूपी की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो यहाँ से आप गायकवाड़ को रख सकते हो। वीडियो में दोस्तों आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं विजय भव ऐप के बारे में बताना चाहूंगा और इनका दोस्तों मैं फीचर आपके साथ शेयर करना चाहूंगा जो दोस्तों अदर ऐप पे आपको नहीं देखने को मिलता है। फर्स्ट फीचर दोस्तों लोएस्ट कमीशन। यदि दोस्तों आप स्मॉल लीग खेलते हो तो आपकी मालूम है दोस्तों आप जो भी विन करते हो दोस्तों उसमें से आपका कमीशन काट लिया जाता है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों आपको बहुत ऐसा कॉन्टेस्ट मिलेगा जिसमें आपको कमीशन कम पे करना है और साथ ही साथ बहुत ऐसा कॉन्टेस्ट मिलेगा जहां पे दोस्तों आप जीरो परसेंट कमीशन देके टोटल विनिंग दोस्तों आप ले सकते हो। नेक्स्ट फीचर दोस्तों यहाँ पे आपको मेगा लीग में सच बोलूं ना तो न के बराबर कंपटीशन है। आज के ही दोस्तों मैच देख ले तो दोस्तों मात्र आपको चौदह सौ दोस्तों देखो मेंबर को हराना है और दोस्तों आप ग्रैंड लीग विन कर सकते हो, और वो भी मात्र फोर्टी सेवन रुपया पे करके। तो कोशिश करना दोस्तों ग्रैंड लीग खेलने का। नेक्स्ट फीचर दोस्तों आपको दो मिनट एक्स्ट्रा टाइम प्रोवाइड किया जाता है। दोस्तों ये मेरा पर्सनली बोलूँ तो फेवरेट फीचर है। टाइम का दोस्तों बहुत प्रॉब्लम होता है तो दोस्तों यहाँ पे आप खेलो और आराम से दो मिनट एक्स्ट्रा टाइम लो टीम एडिट करने में। नेक्स्ट फीचर दोस्तों आपको रियल कैशबैक ऑफर है जो दोस्तों अभी चल रहा है। यदि आपका जो भी बजट हो उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आप डिपॉजिट कर सकते हो और रियल कैश दोस्तों अर्न कर सकते हो। नेक्स्ट फीचर दोस्तों यहाँ पे आपको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपको कस्टमर सपोर्ट मिलता है। कोई भी प्रॉब्लम हो आराम से दोस्तों आप इनके साथ शेयर कर सकते हो और मुझसे भी आप पूछोगे तो मैं पूरा कोशिश करूंगा आपके प्रॉब्लम को शेयर करने का। तो दोस्तों यदि आप इस ऐप पे बेनिफिट लेना चाहते हो तो दोस्तों इस ऐप का मैंने लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में प्रोवाइड कर दिया है, जाइए दोस्तों और सभी दोस्त जाके डाउनलोड कीजिए और इस ऐप का दोस्तों फीचर का लाभ उठाइए। और जो दोस्तों मैं आज आपको गिव अवे प्रोवाइड किया हूँ दोनों मैच में पाँच पाँच हज़ार रुपये का, यदि आपके पास पैसा नहीं है तो आप उसका भी यूज कर सकते हो और दोस्तों लाभ ले सकते हो। अब बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो दोस्तों मेरे जो कैप्टन रहेगी दीप्ति शर्मा रहेगी, वाइस कैप्टन दोस्तों मैं एम कैप के साथ जा रहा हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप इसका रिवर्स भी कर सकते हो, कैप्टन एम कैप और वाइस कैप्टन दीप्ति शर्मा भी कर सकते हो। ये तो दोस्तों हुआ स्मॉल लीग के लिए। ग्रैंड लीग में दोस्तों आपके लिए जो अच्छी ऑप्शन बन रही है एम लैंगिंग बहुत अच्छी प्लेयर है दोस्तों, बहुत जल्दी आपको अपना विकेट देती हुई नहीं दिखती है, तो आप ग्रैंड लीग में इन पे रिस्क ले सकते हो। हेली को दोस्तों आप वाइस कैप्टन करके ग्रैंड लीग में रिस्क लेना चाहते हो ले सकते हो, क्योंकि विकेट कीपिंग से तो पॉइंट देगी, साथ ही साथ ओपन बैटिंग करती है और ऑस्ट्रेलिया के लिए रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा रहा है ओपन बैटिंग करते हुए। फिर नीचे आएगा दोस्तों शेफाली वर्मा। देखो जनता यार बहुत ट्राई कर रही है कैप्टन बीसी के लिए, लेकिन मैं ग्रैंड लीग में रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि बाई चांस यार स्टार्टिंग में आउट हो जाएगी तो वो फिर प्रॉब्लम कर जाएगा। तो इसलिए कैप्टन आप ऑलराउंडर को दो जो सेव भी हुए और साथ ही साथ आपको पॉइंट भी दे। अभी के लिए दोस्तों ये टीम मेरा फाइनल टीम है, आप सभी दोस्त इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए। टॉस के बाद दोस्तों यदि टॉस को ध्यान में रख के इसमें से मेरे को कोई भी चेंजेस करना होगा तो फाइनल कॉम्बिनेशन में फिर से अपडेट करके टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट t10 के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.